दो लाख रपी है बड़ बड़े कलाकार नहीं मिलते दो लाख रपी है काश हम भी उट होते बीतर ते आवाज रेकर रोक दें बीतर है नमस्कार दोस्तों मैं हूँ आपका दोस्त विनोज सर्मा और भीवानी के पशु प्रदस्नी मेले से कैसी तस्वीर आपको दिखाई दे रही होगी दोस्तों स्पेसल यह वो कैमल है वो उट है जिसने आज जी सीम साब को बिठाया और उस पर ही बेट कर स्पेसल इंट्रू हो रहा है मेरे साथ मुझा तीन दिन आप मौजूद रहें मैं तो मजाया है मैं तो पहले बताता हूं मेरको तो बहुत डर लग रहा है और मैं देख ता See Im साब मुझे नहीं पताता था See Im साब और बैठे थे तो मैं महसूस कर सकता हूं सींब साभ कितने डेरिंग होंगे वह कितना उनके अंदर सास है मिला झाल भाल वह कि पहुत डर लग रहा को भी लग रहा पका चेहा पता है get को इनाम मिला है और चेम साब में इतना कॉन्फिडेंस है तो इस उंट को इतना प्यार मिल रहा है किसां सेलपी ले रहे हैं ह। ये ये उट थो अमर हो गया क्या बाद है देखें अच्छा गाना भी फिर आपका हो जाए यह डांस कर रहा है इस बत को यो इसा एंडी मारा हरियाना हो जित शर्प बोरला ढूंगे पदमन दूद दही का खाना इसा एंडी मारा हरियाना अंदर से जो पेट से आवाज निकलती है कला कार के वो निकल नही करते हैं तो है आपको जैसाल मेर का आप दोड़ते हैं काई को किसी फेस के अलावा नहीं का पाकिस्तान से सठता हुआ है जो रेगी स्थार का लागा वहां पर तो उट चलते हैं आपको कश्मीर में भी सफ के जवान नहीं मिलेंगे उटों पर तो उट बेसिकली रेगिस्तान का है अभी उट को देखो यह शायद कुछ पाणी पिला पाणी पिला रहे हो आप लो क्य पशू पखेरू जो है एक ही चीज मानी जाती इन के अंदर भी वह समझदारी है यह बहुत बड़ी बात है देखो मेरा एक गाना है लोजेकर सुनो हरियाने का उसमें ये भी है कि मारे घेर में खडी सफारी से बढ़ दाते दोसती भी प्यारी से लोगा खात्र आवारा मामारी से जान डंग पशुआते भी पशुआते भी रिष्टा ने भाने का लोजेकर सुनो हरियाने का प्रेमर प्यार ने भाने का मेनत करके खाने का सिद्धे जद्य बाने का और महर सिंग के गाने का सिद्धे जद्य बाने का दादा लखमी के गाने का लोजेकर सुनो हरि तो पश्वों से भी परिवार की तरह प्रेम करने वाला यह अरियाना पूरी विशो में इसलिए परसीद है कि हमारे यहां बैस का जोटे का गा का बाचेडे का बोलत का हम पुर्शों के इस्त्रियों के नाम पर उनका नाम रखते हैं किसे का नम चेत किसे का तुफान किसे का भी वी नाम तुफान है, बताओ तुफान नाम का यह और बोल। कंदwe सब्वीस साल हो गया हम लाखा में पहुंजिए ऋडोड़ा पोजी कार्व में नेहीं है पचछा रुपे लेता है बड़ी साधी में जाता दया ूप सफोगातने ही काश कि काश हम भी उट होते हैं वैसे इससे नुच्छे उतरेंगे तो एक बात तो वह होगी कि यो पाणी आख्या का बिन बात तो आया ना नो डर लागा था जिब आया ओविसली डर तो लागा मैं तो जिंदिकी में पहली दूसरी बार उट पे बैठा हूं एक बर मैं जैसल मेर गुमने के लिए था तब मुट पे बैठा था और एक आज बथा हूं यह उट जैसल मेर की उट से थोड़ा सा ज्यादा अनकंपटिबल था है यह बड़ी अजीब बात है जब शादी होई तो भी गोडी नी मिली अमने तो अम तो जुमीदार आए बाल लग था ट्रेक्टर ते गुडचडी वहार हमारी ते पर यह है कि गोडी पर बैठती आना ज्यादा डर लग गए क्योंकि वह बहुत बड़ी जिम्मेवारी है जो ब्या की जिम्मेवारी है बच जिस तरीके से देखा ऐसे नीडी किसानों ने आज ट्रेक्टर जीते हैं याँ जिनके घर में मेरे हिसाब से मुस्किल से कहना हालां कि एक गलत बात हो जाती है लेकिन जिसके घर में शाइकल ना हो उसके घर में सिधा ट्रेक्टर पहुँचे तो सरकार की नीटी कहां तक सा देखो पहली बात तो आपने यो मेला खूब दिखाया है मैं पहले बहुत दन्यावाद करता हूं मीडिया का सोचल मीडिया का यूटूबर्स का इंफ्लेंसर का फेस्बुक के अपने साथियों का कि उन्होंने ना इस मेले की जो खास-खास-खास यतें थी आपने पशका है क्यां? पूरा साल भत्ची के पालता है वह उनको तो यह मेBEडा थेंक्स करूँगा अमारे सीम साहब का और ऑ़ वारे